जब आप बच्चे को ज़्यादा मारने लगते हैं तो उसके बीच में डर नहीं रह जाता, वो हेहर हो जाता है। कुछ ही दिन पहले जब चंद्रयान तीन चंद्रमा पर सफल लैंडिंग किया था तो आप ही के गांव का एक मुस्लिम बच्चा जो उस साइंटिस्ट की टीम का एक हिस्सा था, जिसकी माँ ने उसे ठीक से नहीं पढ़ाया होगा, बार बार मायके लेके चली जाती होंगी, उसी की वजह से वो साइंटिस्ट बन पाया होगा। कि बच्चे को गाल पर मत मारो, क्यों? क्योंकि गाल लाल हो रहे हैं, बच्चे को कमर पर मारो। सोशल मीडिया पर Viral video मुजफ्फरनगर के नेहा पब्लिक स्कूल का है, जिसमें यूकेजी के एक बच्चे को पांचवी का पहाड़ा नहीं याद होता है, इसलिए मैडम सजा के रूप में उसी के सहपाठियों से उसे पिटवाती हैं और ना सिर्फ बच्चों से उसे पिटवाती हैं बल्कि यूकेजी जैसे मासूम बच्चों को ये कहती हैं कि जोर से मारो, तेज से मारो, ताकत नहीं है क्या। छोटे बच्चों को उकसाना और उकसा कर मरवाना, इस पर सोशल मीडिया पर तमाम लोग तरह तरीके से बात कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि मैडम पर कठोर से कठोर कार्रवाई होनी चाहिए। मैडम बच्चों को दंगाई बना रही हैं, बच्चों को हिंदू मुस्लिम के बीच में फर्क करना सिखा रही हैं, मैडम पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। वीडियो वायरल होने के बाद Arresttripatyagi नाम से ट्विटर पर ट्रेंड चलने लगा। लोग मैडम को अरेस्ट कराना चाहते थे, तो मैडम ने भी अपनी सफाई में बहुत कुछ कहा। मैडम ने अपनी सफाई में जो कुछ कहा है वो बिल्कुल मजाक सा लगता है। ये मैं क्यों कह रही हूँ ये आप सुनिए।
ये वीडियो वायरल जो है छेड़छाड़ करके वायरल की गई है ये वीडियो। और इसमें जो है जो मैंने बात कही थी वो सारी बात काट दी गई। बस इसमें तो एक मोमडन वर्ड रखा गया, एक ही वर्ड रख दिया जिससे कि हम मोमडन्स को उकसा दें। तो मेरा मैंने तो मैंने भी एक गलती की कि बच्चों को इस तरह से बच्चों से नहीं पिटवाना चाहिए था। और वो मैंने इंटेंशनली, ये मेरा इंटेंशन नहीं था क्योंकि मैं विकलांग हूँ, मेरे से उठा नहीं जा रहा था। तो बच्चे को कंट्रोल करने के लिए, बच्चे की शिक्षा अच्छी तरह से चलाने के लिए कुछ तो कदम उठाना ही पड़ता है। तो बच्चों से मैंने एक दो बच्चों से लगा दिए, लगवा दिए थे। बस मेरा तो यही वो रहा, वैसे मेरा इंटेंशन ये नहीं था।
वीडियो में आपने बताया कि छेड़छाड़ की गई है, किस तरह की बेहरमती,
हाँ, वीडियो में छेड़छाड़ की गई है, एक मोमडन वर्ड तो रखा है। मैंने जो बोला था वो मैं आपको बता रही हूँ लाइन। मैंने ये कहा था कि जितनी भी मोमडन माएँ हैं वो अपने बच्चों को लेकर मामा के यहाँ मत जाएं क्योंकि एग्ज़ाम शुरू होने वाले हैं और आ, क्या नाम है, मेरी पढ़ाई में बहुत ज़्यादा नुकसान होगा क्योंकि बच्चे एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे।
तो आप कितना सही मानते हैं जिस तरीके से आपने बच्चे से पिटाई कर किया किया है छात्र?
मैं सही नहीं मानती इस चीज़ को, लेकिन मैं भी थोड़ी मजबूर थी। बच्चा को थोड़ा सा कंट्रोल करने के लिए, बच्चों को शिक्षा देने के लिए थोड़ा बहुत कदम तो हल्का फुल्का तो करना ही पड़ता है टाइट करने के लिए, क्योंकि उनकी, उनके पेरेंट्स की भी यही डिमांड थी कि इस बच्चे को थोड़ा सा टाइट करो।
किस तरह की डिमांड थी?
उन्होंने बस ये कहा था कि बच्चे को टाइट करो, ये याद नहीं करता, थोड़ा सा टाइट करो, आप बिल्कुल टाइट नहीं करते इनको।
जब मैडम से ये पूछा गया कि क्या आप बच्चों को हिंदू मुस्लिम कर रही थी, आप बच्चों को हिंदू मुस्लिम करना सिखा रही थी, तब मैडम ने ये कहा कि नहीं, मैंने ऐसा नहीं किया, वीडियो को काट छाट कर वायरल किया जा रहा है, वीडियो में सब कुछ काट दिया गया, सिर्फ मुस्लिम शब्द को रखा गया। मैंने ये नहीं कहा था, मैंने ये कहा था कि जो मुहम्मडन महिलाएं होती हैं वो अपने बच्चों को लेकर मामा के घर चली जाती हैं और पेपर आने वाला है, बच्चों का पेपर छूट ना जाए, बच्चों के पढ़ाई का नुकसान ना हो जाए, मैंने ये कहा था। इस पर पूछा गया कि क्या आपने बच्चे को बच्चों से पिटवाया? इस पर मैडम ने कहा, मैडम तृप्ति त्यागी ये कहते नजर आती हैं कि मैं विकलांग हूँ, चल फिर नहीं सकती, इसलिए बच्चों से थोड़ा सा पिटवा दिया, बच्चों को कंट्रोल करने के लिए ऐसा करना पड़ता है। और उनके माता-पिता ने ये कहा था कि बच्चे को थोड़ा टाइट रखो, बदमाश है। सोचिए दोस्तों कि मैडम का ये जो बयान है उस पर मैं जो पूछना चाहती हूँ, क्या वो सही है या नहीं। ये वीडियो अगर तृप्ति मैडम तक पहुंच जाए तो पहुंचा दीजिएगा, और मेरा उनसे जो सवाल है वो सुनिए। मैं ये पूछना चाहती हूँ मैडम, अगर आप विकलांग हैं, चल फिर नहीं सकती, तो क्या दूसरे बच्चों से पिटवाएंगे उस बच्चे को? आप खुद बच्चे को अपने पास बुला सकती थी और जो सजा देना था वो दे सकती थी। और दूसरी बात मैडम, मार पीट कर टाइट नहीं किया जा सकता, बच्चों को मार पीट कर पढ़ाया लिखाया और सिखाया नहीं जा सकता। मारने पीटने से देहाती भाषा में बोला जाए तो बच्चे हेहर और थेथर हो जाते हैं, उससे ज़्यादा और कुछ नहीं। यानी कि मारपीट से बच्चों के बीच में डर खत्म हो जाता है। जब आप बच्चे को ज़्यादा मारने लगते हैं तो उसके बीच में डर नहीं रह जाता, वो हेहर हो जाता है, बच्चा और ज़्यादा थेथर और मनमानी करने लगता है। एक और बात मैडम, शायद आपको नियम नहीं पता, आपके नए नियम के अनुसार ही टीचरों को फिजिकल टॉर्चर करने के लिए मना किया गया है। आप बच्चे को मार पीट नहीं सकती, खाली प्यार कर, प्यार कर सकती हैं, बहला फुसला कर ही पढ़ा सकती है। लेकिन मैडम को ये लगता है कि थोड़ा मारना पीटना ज़रूरी है, बच्चों को टाइट करने के लिए इतना ज़रूरी होता है। तो मैडम आप स्कूल में ताला लगाइए, क्योंकि स्कूल के नियम के अनुसार आप ऐसा नहीं कर सकती। बच्चों को फिजिकली टॉर्चर करना आपको हक नहीं दिया गया है, लेकिन न जाने क्यों आप ऐसा कर रही हैं। मैडम को ये कहना चाहती हूँ कि मैडम, बच्चों को कंट्रोल करने के लिए अगर आपको ऐसा करना पड़ रहा है, बच्चों को कंट्रोल करने के लिए अगर आपको हिंसा का सहारा लेना पड़ रहा है, तो मैडम हिंसा कोई सोल्यूशन नहीं होता। अगर आप हिंसा से सोल्यूशन निकाल रही हैं और बच्चों के बाल मन पर प्रभाव डाल रही हैं तो मैडम इस पर कानूनी कार्रवाई हो सकती है और शायद आप जेल भी जा सकती हैं। तो बच्चों पर फिजिकली टॉर्चर करने वाले ये टीचर, जिनको ये लगता है कि बच्चों को बिना मारे पीटे नहीं सिखाया और समझाया जा सकता है, उनको ये बताइए कि इस तरीके का फिजिकल टॉर्चर एक तरीके का पनिशमेंट है और इसकी वजह से आपको जेल भी हो सकती है। और दूसरी बात मैडम, आप क्या कह रही थी कि बच्चों के माँ बाप ये कह रहे थे कि थोड़ा कड़ाई से मेरे बच्चे को पढ़ाओ। मैडम ने बताया कि उनके गार्जियन ने खुद कहा, उनके गार्जियन ये खुद चाहते थे कि बच्चों को कड़ाई से पढ़ाया लिखाया जाए, तो एक बात बताइए मैडम, तो फिर उस बच्चे के पिता नाम क्यों कटवा रहे हैं और आप पर कानूनी कार्रवाई की मांग क्यों कर रहे हैं? अगर पिता ने ये कहा कि थोड़ा कड़ाई से आप बच्चे को पढ़ाइए, तो इसका मतलब ये कतई नहीं है कि आप बच्चों को लाइन में खड़ा करके एक एक से पिटवाते रहिए और लगातार एक घंटे तक पिटवाते रहिए, जैसा कि उस बच्चे ने कहा कि एक घंटे तक मुझे मारा गया है। और हाँ, मैडम ये कह रही हैं कि मैंने हिंदू मुस्लिम नहीं किया, मैंने सिर्फ ये कहा कि मुस्लिम माएँ अपने बच्चों को लेकर मायके चली जाती हैं, मामा के घर चली जाती हैं, जिससे बच्चों की पढ़ाई लिखाई में दिक्कत आता है, बच्चों की पढ़ाई छूट जाती है, पेपर आने वाला है, ये सारी चीज़ें। तो मैडम एक बात बताइए कि क्या सिर्फ मुस्लिम महिलाएं ही अपने मायके जाती हैं? हिंदू महिलाओं का कोई मायका नहीं होता? उन उन बच्चों के मामा का घर नहीं होता? क्या वो अपने नानी नाना बुआ फूफा खाला के घर नहीं जाते? और अगर वो बच्चे अपने रिश्तेदारों के घर जाते हैं तो क्या उनकी पढ़ाई बाधित नहीं होती? कि सिर्फ मुस्लिम महिलाओं के बच्चे ही अगर अपने मायके चले जाएं तो उनकी पढ़ाई बाधित होती है? मैडम आप क्या कह रही हैं ये खुद सोच कर देखिए, आपकी बात में जो दम है वो बिल्कुल नजर नहीं आता, आप बिना तर्क की बात कर रही हैं। मैडम मैं ये मान लेती हूँ कि आप ये नहीं कह रही होंगी कि आप हिंदू मुस्लिम नहीं करना चाह रही होंगी, आपके दिमाग में मुस्लिमों को लेकर कोई फितूर नहीं होगा, लेकिन आप ये तो मानती है ना कि मुस्लिम महिलाएं अपने बच्चों को पढ़ाना नहीं चाहती, वो अपने बच्चों को लेकर मायके चली जाती हैं, वो जानबूझकर अपने बच्चों को पढ़ाई छुड़वाना चाहती हैं। तो मैडम एक बात सुनिए, आपको जानकर हैरानी होगी, कुछ ही दिन पहले जब चंद्रयान तीन चंद्रमा पर सफल लैंडिंग किया था तो आप ही के गांव का एक मुस्लिम बच्चा जो उस साइंटिस्ट की टीम का एक हिस्सा था, जिसकी मां ने उसे ठीक से नहीं पढ़ाया होगा, बार बार मायके लेके चली जाती होंगी, उसी की वजह से वो साइंटिस्ट बन पाया होगा। मैडम आपको बता दूं कि मुजफ्फरनगर के खतौनी के आरिफ अहमद जो चंद्रयान तीन के टीम का एक हिस्सा है, उसके मेंबर है, जिनकी वजह से और उनके जैसे तमाम साइंटिस्ट की वजह से ही भारत ये कीर्तिमान हासिल कर पाया है, जिसकी वजह से भारत का नाम पूरे विश्व में ऊंचा हुआ है। मैडम ये सोचिए कि क्या उनके टीचर भी उनको हिंदू मुस्लिम के बीच में फर्क करना सिखाते थे? क्या उन्हें ये सिखाते थे? क्या उन्हें ये बताते थे कि तुम हिंदू हो और वो मुस्लिम है? आरिफ के टीचर ने ये कभी नहीं सिखाया होगा। लेकिन मैडम आपको अपनी सोच बदलने की ज़रूरत है। जिस दिन आप अपनी सोच बदल लेंगी ना, समाज अपने आप ही बदल जाएगा। लेकिन मैडम की सोच इतनी छोटी है कि वो अपनी सोच ही बदलने को तैयार नहीं है। अब सोशल मीडिया पर एक ट्रेंड चल रहा है कि ये मैटर हिंदू मुस्लिम का नहीं है, बेवजह इसे हिंदू मुस्लिम का एंगल दिया जा रहा है। तो चलिए मैं मान लेती हूँ कि मैडम हिंदू मुस्लिम नहीं करना चाहती थी, मैडम के दिमाग में हिंदू मुस्लिम को लेकर कोई फर्क नहीं रहा होगा, मैडम कोई फर्क नहीं करना चाहते होंगे, उनकी मानसिकता इतनी दूषित नहीं रही होगी। लेकिन फिर भी उन्होंने एक गलती तो की ना, उन्होंने छोटे मासूम बच्चे को हिंसा के लिए प्रेरित किया, छोटे बच्चों के बीच में भेदभाव सिखाया, होमवर्क नहीं पूरा होने पर एक कतार लगवाई और बच्चों से बच्चों को ही पिटवाया। ये गलत नहीं है क्या? छोटे बच्चे, जिस बच्चे को मारा जा रहा है उसकी उम्र मात्र आठ साल की है, उसके बाल मन पर कितना गहरा चोट पड़ा है, उसको मानसिक कितनी पीड़ा हुई है, ये बात आपको समझ में आ रही है। लेकिन मैडम को इसका इल्म ही नहीं है।
मैडम को थोड़ा भी फर्क नहीं पड़ता, मैडम ये समझ ही नहीं पा रही हैं। पता नहीं मैडम ने कहाँ से डिग्री ली है, मैडम कैसे एक टीचर बन गई हैं, मुझे यही नहीं समझ में आ रहा। मैडम एक बात बताऊं, मैं भी स्कूल से पढ़कर निकली हूँ, इतनी समझ तो मेरे अंदर भी है। मैं बताना चाहती हूँ कि बच्चों का दिल बहुत कोमल होता है, उनको कभी मार पीट कर, हिंसा करके, डरा कर, धमका कर कुछ भी नहीं सिखाया जा सकता। मैडम मेरी पूरी संवेदना है उस बच्चे के साथ जिसको पूरी क्लास में खड़ा करके उसी के सहपाठियों द्वारा पीटा गया है। मुझे बहुत चिंता है। मुझे ये तो नहीं पता कि उस बच्चे की मानसिक स्थिति कैसी है, वो अभी ठीक है या नहीं है, लेकिन मुझे बहुत चिंता है। मुझे चिंता उन बच्चों की भी है जिन बच्चों को उठाया गया और ये प्रोत्साहित किया गया कि वो अपने ही उम्र के, अपने ही क्लास के सहपाठी को मारें। ये वीडियो उसी वीडियो के पहले पार्ट का एक हिस्सा है जिसको आप सुनिए, देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है। इसमें यह कहा जा रहा है कि बच्चे को गाल पर मत मारो। क्यों? क्योंकि गाल लाल हो रहे हैं। बच्चे को कमर पर मारो। क्यों? अगर गाल लाल हो जाएंगे तो मैडम से सवाल होगा ना, मैडम से ये पूछा जाएगा कि मैंने आपके अपने बच्चे को आपको पढ़ाने, सिखाने और प्यार से रह, रखने के लिए भेजा था, आपने मेरे बच्चे को क्यों मारा? ये सवाल होगा। इसीलिए कहा जा रहा है कि बच्चे को गाल पर मत मारो, कमर पर मारो, गाल लाल हो रहा है। दोस्तों ये बात समझिए, अभी तो ये बच्चा है, जब ये बड़ा होगा, जब इसको संविधान का पाठ पढ़ाया जाएगा, जब ये बताया जाएगा कि हमारे देश में सभी बराबर हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबको बराबर अधिकार मिले हैं, जब इसे संविधान के समानता के अधिकार के बारे में बताया जाएगा तो इस बच्चे को ये बात छलावा लगेगी या नहीं लगेगी? इससे ये जब पढ़ाया और सिखाया जाएगा कि देखो आपके संविधान में आपको भी बहुत सारे अधिकार मिले हैं, आपको भी सबके साथ बराबरी का सम्मान मिला है, तो क्या इस बच्चे को ये बात मजाक नहीं लगेगी? और सिर्फ इस बच्चे को ही क्यों, इस बच्चे के साथ पढ़ रहे और जितने सहपाठी हैं जो इस छोटे से बच्चे पर हाथ उठा रहे हैं मैडम के कहने पर, इस बच-, इन सारे बच्चों को ये सारी बात मजाक नहीं लगेगी क्या? अभी जो बाल वन के ये बच्चे हैं, इन पर इस तरीके की दूषित मानसिकता लादी जा रही है, इस पर आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वायरल हो रहे वीडियो पर आप क्या सोचते हैं ये भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ, आप Bharat Ek Nayi Soch देख रहे हैं। वीडियो अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिए। नमस्ते।